नमस्कार, मैं हूं दिव्या, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 6 मार्च, दिन बुधवार। खबरों के बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। बीपीएससी शिक्षक भर्ती फेज तीन का Admit Card इस दिन होगा जारी। PM Narendra Modi का आज Bettiah में दौरा। बिहार बोर्ड ने परीक्षा में नंबर बढ़ाने के झूठे दावों को लेकर किया अलर्ट। बिहार के पांच कलाकारों को आज राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू करेंगे सम्मानित। दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति की लिस्ट जारी, जाने अडानी अंबानी की रैंकिंग। साइबर ठगी को रोकने के लिए चक्षु पोर्टल लॉन्च। आर अश्विन ने टेस्ट मैच को लेकर कही ये बात। अब चलिए बढ़ते हैं अब तक के 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। SSC ने चार हजार एक सौ सतासी पदों पर निकाली भर्ती। दिल्ली पुलिस और केंद्रीय सशस्त्र सैनिक बलों में सब इंस्पेक्टर के पदों पर SSC द्वारा भर्ती निकाली गई है। ये भर्ती कुल चार हजार एक सौ सतासी पदों पर आई है। आवेदन करने की तिथि 4 मार्च से ही शुरू है और आवेदन करने की अंतिम तारीख 28 मार्च है। जो भी उम्मीदवार इस भर्ती के लिए इच्छुक हैं वे इसके आधिकारिक वेबसाइट S S C dot G O V dot in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। इस भर्ती के लिए शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो स्नातक पास होना जरूरी है। उम्मीदवारों की आयु सीमा 20 वर्ष से लेकर 25 वर्ष तक होनी चाहिए। आवेदन शुल्क की बात करें तो इसके लिए आपसे सौ रुपए लिए जाएंगे। हालांकि आरक्षित उम्मीदवारों को इसमें छूट दिए गए हैं। भर्ती से संबंधित अधिक जानकारी के लिए और सटीक जानकारी के लिए आप इसकी अधिसूचना को देख सकते हैं। PM Narendra Modi का आज Bettiah में दौरा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का आज Bettiah में दौरा है। पांच दिनों के अंदर PM Modi का बिहार में ये दूसरा दौरा है। Bettiah के लोगों को प्रधानमंत्री मोदी रेलवे की चार हजार करोड़ योजनाओं की सौगात देने वाले हैं। Bettiah के हवाई अड्डे मैदान में PM Narendra Modi उत्तर बिहार समेत यूपी को रेलवे, सड़क, उद्योग समेत कई क्षेत्रों में सौगात देने वाले हैं। नरकटियागंज गौनाहा रेल सेवा की शुरुआत भी PM Modi कर सकते हैं। इसके बाद चंपारण सीधे तौर पर नेपाल से जुड़ जाएगा। इससे नेपाल के लाखों लोगों को भी लाभ मिलेगा। पीएम के द्वारा सुगौली और लौरिया चीनी मिल में मक्के से एथेनॉल बनाने के प्लांट की भी शुरुआत की जा सकती है। Bihari Pehchan में आज हम बात करेंगे Sachchidanand Sinha के बारे में। भारत के प्रसिद्ध राजनीतिज्ञ, अधिवक्ता और पत्रकार रहे Sachchidanand Sinha की आज पुण्यतिथि है। इनका जन्म बिहार के आरा जिले में 10 नवंबर वर्ष 1871 में हुआ था। ये भारत के संविधान सभा के प्रथम अध्यक्ष थे। Sachchidanand Sinha के पहले ऐसे व्यक्ति रहे जिन्हें एक प्रांत का राज्यपाल और हाउस ऑफ लॉर्ड्स का सदस्य बनने का श्रेय प्राप्त हुआ था। इन्हें भारत के तीन प्रतिष्ठित विश्वविद्यालयों ने डॉक्टर की मानद उपाधि प्रदान की थी। ब्रिटिश सरकार ने भी इन्हें प्रतिष्ठित सम्मान नाइटहुड से नवाजने की घोषणा की थी, लेकिन इस पुरस्कार को लेने से इन्होंने इनकार कर दिया था। आज के दिन वर्ष 1950 में दुनिया को इन्होंने अलविदा कह दिया था।
पुश्तैनी जमीन में बंटवारे से पहले जाने ये जरूरी गाइडलाइन। पुश्तैनी जमीन में बंटवारे से पहले जरूरी गाइडलाइन को जानना जरूरी है। इसको लेकर सरकार ने गाइडलाइन जारी किया है। आपसी बंटवारे को लेकर बिहार सरकार की ओर से प्रखंड से लेकर अंचल स्तर पर काम किया जा रहा है। अधिकारी कैंप लगाकर समस्या का समाधान करने की कोशिश कर रहे हैं। संपत्ति का बंटवारे के लिए आठ प्रकार के कागजातों की जरूरत होती है। इसमें लगान रसीद की छाया प्रति, भूमि यानी केवाला, खतिहान आदि से संबंधित कागजात, वंशावली, जमाबंदी, रैयत का मृत्यु प्रमाण पत्र, संटाप पर बंटवारा, शेड्यूल आधार कार्ड, एसडीएम कार्यालय से जारी शपथ पत्र और सभी हिस्सेदारों की सहमति आदि से जुड़े दस्तावेज शामिल हैं। बिहार कौशल विकास मिशन के अंतर्गत fire fighting की मुफ्त में मिलेगी ट्रेनिंग। बिहार कौशल विकास मिशन के अंतर्गत fire fighting की मुफ्त में ट्रेनिंग मिलेगी। सरकार के आरटीडी प्रोग्राम के तहत fire fighting की निःशुल्क प्रशिक्षण लेना संभव है। मालूम हो कि इसके बाद रोजगार के अवसर खुल जाते हैं। कौशल विकास योजना के तहत इक्कीसवें और बाईसवें बैच में ट्रेनिंग लेने के लिए नामांकन शुरू हो चुका है। नामांकन के लिए नंबर सात शून्य तीन तीन छह आठ चार पाँच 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 और नौ एक सात शून्य तीन तीन छह सात छह पाँच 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 पर संपर्क किया जा सकता है। आपको बता दें कि सरकार के कौशल विकास के अंतर्गत जटिल या कठिन कार्य को आसानी से करने में मदद मिलती है। इस योजना का लक्ष्य युवाओं को ट्रेनिंग प्रदान करके बेहतर आजीविका हासिल करने में मदद करना है। बीपीएससी शिक्षक भर्ती फेज तीन का Admit Card इस दिन होगा जारी। बीपीएससी शिक्षक भर्ती फेज तीन के Admit Card को सात मार्च को जारी किया जाएगा। बिहार लोक सेवा आयोग की आधिकारिक वेबसाइट www.bpsc.bih.nic.in से इसे डाउनलोड किया जा सकेगा। बीपीएससी ने नोटिस जारी करके ये सूचना दी है। वहीं पंद्रह और सोलह मार्च को परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। पंद्रह मार्च को दो पालियों में परीक्षा ली जाएगी। वहीं सोलह मार्च को दूसरी पाली में भी परीक्षा होगी। Admit Card को डाउनलोड करने के लिए अभ्यर्थियों को पासपोर्ट साइज फोटो अपने डैशबोर्ड में लॉगिन करने के बाद अपलोड करना होगा। वहीं अगर किसी अभ्यर्थी के नाम, माता के नाम में गलती है तो फोटोग्राफ अपलोड करने के दौरान इसे सही करना होगा। इसके बाद Admit Card को डाउनलोड करना होगा। बिहार के इस अस्पताल में मात्र बीस रुपए में होगा मरीजों का इलाज। पटना के राजीव नगर में महावीर मंदिर न्यास के सातवें अस्पताल की शुरुआत हुई है। इसमें मात्र बीस रुपए के निबंधन शुल्क पर मरीजों का इलाज किया जाएगा। सीजीएचएस यानी भारत सरकार स्वास्थ्य सेवाएं की ओर से निर्धारित दर पर जांच और अन्य सुविधाएं मुहैया करवाई जाएंगी। फिलहाल एक फिजिशियन की देखरेख में ओपीडी सेवा शुरू की गई है। मालूम हो कि महावीर मंदिर न्यास की ओर से महावीर आरोग्य संस्थान, महावीर कैंसर संस्थान, महावीर वात्सल्य अस्पताल, महावीर हार्ट अस्पताल और महावीर नेत्र अस्पताल का संचालन किया जा रहा है। बिहार में एक हजार से अधिक स्कूलों में बच्चों की संख्या तीस से कम। बिहार में एक हजार एक सौ पाँच स्कूलों में बच्चों की संख्या तीस से कम है।
स्कूलों में नामांकित छात्र और छात्राओं से संबंधित रिपोर्ट राज्य के सभी जिलों में भेज दिए गए हैं। इसमें ये बात निकलकर सामने आई है। वहीं तीस से कम बच्चों की संख्या वाले स्कूलों में सबसे अधिक स्कूल patna में है। राजधानी में ऐसे सतासी स्कूल हैं। वहीं रोहतास दूसरे नंबर पर है, जबकि बेगूसराय का स्थान तीसरा है। नवादा जिले में मात्र एक ऐसा स्कूल है जहां बच्चों की संख्या तीस से कम है। वहीं राज्य में दस ऐसे स्कूल हैं जिसमें बच्चों की संख्या शून्य है। आपको बता दें कि बिहार में छह हजार पाँच सौ प्रारंभिक स्कूलों में नामांकित बच्चों की संख्या इकतीस से साठ के बीच में है। दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति की लिस्ट हुई जारी, जाने अंबानी अडानी की रैंकिंग। ब्लूमबर्ग बिलियनियर्स इंडेक्स ने दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति की लिस्ट जारी कर दी है। इसमें अमेजॉन के मालिक जेफ बेजोस फिर से दुनिया के सबसे अमीर आदमी बने हैं। इन्होंने टेस्ला और एक्स के मालिक एलन मस्क को पीछे छोड़ दिया है। दुनिया के तीसरे सबसे अमीर आदमी बर्नार्ड अर्नॉल्ट हैं, जबकि मार्क जुकरबर्ग और बिल गेट्स चौथे और पांचवें पायदान पर हैं। वहीं रिलायंस इंडस्ट्री के चेयरमैन और एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति मुकेश अंबानी का अमीरों की लिस्ट में ग्यारहवां स्थान है। इनके पास 115 बिलियन डॉलर की संपत्ति है। दूसरी तरफ अडानी ग्रुप के चेयरमैन गौतम अडानी के पास 104 बिलियन डॉलर की संपत्ति है और ये बारहवें स्थान पर है। बिहार बोर्ड ने परीक्षा में नंबर बढ़ाने के झूठे दावों को लेकर किया alert. Bihar school examination board ने छात्रों और अभिभावकों को झूठे दावों के प्रति आगाह किया है। मैट्रिक और इंटर परीक्षा में छात्र और छात्राओं के नंबर बढ़ाने को लेकर फोन किए जा रहे हैं। ऐसा करके असामाजिक तत्व पैसों की डिमांड कर रहे हैं। लोग फोन कॉल करके खुद के बोर्ड का सदस्य होने का दावा कर रहे हैं। मालूम हो कि हाल ही में मैट्रिक और इंटर की परीक्षा हुई थी। इसके बाद परिणाम जारी होने से पहले लोगों को नंबर बढ़ाने से जुड़े कॉल आ सकते हैं। लोगों को लालच देकर जाल में फंसाया जा रहा है। वहीं ऐसे कॉल आने पर इसकी शिकायत बोर्ड को करने की बात बीएसईबी द्वारा कही गई है। बिहार विद्यालय शिक्षा समिति ने लोगों को ऐसे कॉल और दावों के प्रति अलर्ट किया है। ऐसा होने पर स्थानीय पुलिस स्टेशन या साइबर क्राइम सेल में भी शिकायत दर्ज कराई जा सकती है। बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे पांडु पोखर के बारे में। ये पोखर बिहार के राजगीर में करीब 22 एकड़ में फैला हुआ था। कहा जाता है कि इसका इतिहास महाभारत काल जितना पुराना है। ऐसा कहा जाता है कि पांडवों के पिता राजा पांडु ने राजगृह पर हमला कर दिया था और इसे घुड़साल में बदल दिया था। जब उन्होंने इस स्थान को छोड़ा था, यहाँ एक स्वार बनाया गया। आगे चलकर यहाँ बारिश का पानी जमा हुआ और पांडु पोखर अस्तित्व में आया। यहाँ से आपको प्रकृति की खूबसूरती भी देखने को मिल जाएगी। फिलहाल इस स्थान को एक एडवेंचरस टूरिज्म के रूप में तब्दील कर दिया गया है। अब आप यहाँ आएंगे तो आप वाटर स्पोर्ट्स की कई शानदार एक्टिविटीज का मजा भी ले सकते हैं, जिसमें बोटिंग और कई अन्य चीजें शामिल हैं। बिहार के पांच कलाकारों को आज राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू करेंगे सम्मानित। बिहार के पांच कलाकारों को आज राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू सम्मानित करेंगी। आपको बता दें कि संगीत, नृत्य और अभिनय की राष्ट्रीय अकादमी पुरस्कारों की घोषणा की गई है, जिसमें बिहार के पांच कलाकारों का नाम शामिल है।
इनमें गायक भरत शर्मा व्यास, मैथिली अभिनेत्री प्रेम लल्ला मिश्रा और लोक गायिका नीतू कुमारी नूतन, गायक सीताराम सिंह व नाट्य लेखक आसिफ अली हैदर का नाम शामिल है। वहीं इनके अलावा चार कलाकारों का चयन बिस्मिल्लाह पुरस्कार के लिए किया गया है। मालूम हो कि साल 2022 और 2023 के लिए संगीत नाटक अकेडमी के लिए बिहार के नौ कलाकारों का चयन हुआ है। इनमें पांच कलाकारों को राष्ट्रपति के द्वारा पुरस्कार दिया जाएगा। गया में तैरते हुए पत्थर को देखने के लिए लोगों की लगी भीड़। गया में तैरते हुए पत्थर को देखने के लिए लोगों की भीड़ हुई जमा। गया के रामसागर तालाब में एक तैरता हुआ पत्थर मिला। इसे देखकर लोग आश्चर्यचकित हो गए। साथ ही इसे देखने के लिए लोगों की भीड़ जमा हो गई। लोगों के द्वारा पत्थर पर जय श्री राम लिखे होने की बात कही जा रही है। ये पत्थर लोगों के बीच आस्था का केंद्र बन गया था। कई लोग इस पत्थर की पूजा करने लगे। देखते ही देखते हजारों लोगों की भीड़ इकट्ठा हो गई। लोगों के अनुसार ये भगवान श्री राम का आशीर्वाद है। आपको बता दें कि कई लोग इस दो किलोग्राम वाले पत्थर को उठाकर वापस से पानी में डाल रहे हैं। यहाँ के लोगों को पत्थर तैरने से हैरानी हो रही है। के के पाठक का वीडियो वायरल करने वाले पदाधिकारी पर कार्रवाई। बिहार शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ था। इसे लेकर बिहार विधानसभा में भी हंगामा हुआ था। इसके बाद विधानसभा में जांच कमेटी का गठन किया गया था। इसमें के के पाठक निर्दोष साबित हुए हैं। वहीं जिस पदाधिकारी ने वीडियो को रिकॉर्ड किया उन पर कार्रवाई की गई है। सहरसा जिले के जिला कार्यक्रम पदाधिकारी माध्यमिक शिक्षा एवं साक्षरता को वीडियो के क्लिप को काटकर सोशल मीडिया पर फैलाने का दोषी पाया गया है। इन पर लापरवाही और अनुशासनहीनता का आरोप है। इसके बाद शिक्षा विभाग ने पत्र जारी कर इन्हें निलंबित कर दिया है। प्री मानसून का थमा सिलसिला। बिहार में रुक रुक कर हो रही बारिश का सिलसिला अब थम चुका है। प्रदेश का मौसम अब साफ देखने को मिल रहा। तेज धूप के कारण अभी से ही तपाने वाली गर्मी का एहसास हो रहा है। हालांकि जहां दिन के तापमान में बढ़ोतरी देखने को मिलती है, वहीं रात के तापमान में थोड़ी बहुत गिरावट देखने को मिल रही है। आज भी प्रदेश में मौसम शुष्क रहने की संभावना जताई गई है। प्रदेश में अधिकतम तापमान अट्ठाईस से तीस डिग्री और तीस से बत्तीस डिग्री रहने की बात कही गई है, तो वहीं न्यूनतम तापमान बारह से चौदह डिग्री रहने की बात कही गई है। शराब के साथ पुलिस ने तीन तस्कर को किया गिरफ्तार। बिहार के munger जिले के बरियारपुर थाना क्षेत्र में पुलिस ने वाहन चेकिंग अभियान चलाया। इस दौरान भारी मात्रा में विदेशी शराब को बरामद किया गया है। इसकी मात्रा करीब एक सौ नवासी लीटर है। वहीं मौके से तीन तस्करों की गिरफ्तारी हुई है। गिरफ्तार तस्करों से पुलिस पूछताछ कर रही है। आपको बता दें कि लोकसभा चुनाव और आगामी त्योहार को लेकर पुलिस अलर्ट मोड में है। पुलिस की ओर से छापेमारी अभियान चलाए जा रहे हैं। इसी कड़ी में munger जिले में पुलिस ने शराब की बड़ी खेप को बरामद किया है। साथ ही तीन तस्करों को गिरफ्तार किया है। patna AIIMS में रैन बसेरा का होगा निर्माण। patna AIIMS में रैन बसेरा का निर्माण किया जाएगा। इसके बाद बाहर से यहां आने वाले लोगों को कोई परेशानी नहीं होगी। बाहर से आकर इलाज कराने वाले मरीजों की सहूलियत को देखते हुए ये फैसला लिया गया है। राज्यसभा से सांसद सुशील मोदी ने अपने फंड से इसके निर्माण का फैसला लिया है। इसमें सात करोड़ पचास लाख की लागत आएगी। मालूम हो कि हर दिन हजारों की संख्या में मरीज एम्स में इलाज कराने के लिए पहुंचते हैं। ऐसे में उन्हें रहने में परेशानी होती है। वहीं डे नाइट शेल्टर के निर्माण हो जाने के बाद इन्हें काफी फायदा होगा।
पड़ोसी राज्यों से आए लोगों को भी इससे लाभ पहुंचेगा। बीपीएससी अड़सठवीं परीक्षा की उत्तर पुस्तिका को आज से करे डाउनलोड। बिहार लोक सेवा आयोग ने बीपीएससी अड़सठवीं मुख्य परीक्षा की उत्तर पुस्तिका को जारी कर दिया है। इसे आयोग की वेबसाइट www.bpsc.bih.nic.in से डाउनलोड किया जा सकता है। मालूम हो कि अभ्यर्थी आज से इसे डाउनलोड कर सकेंगे। वहीं 12 मार्च तक उत्तर पुस्तिका को डाउनलोड करने की आखिरी तारीख है। आयोग की आधिकारिक वेबसाइट पर अपने रोल नंबर और रजिस्ट्रेशन नंबर के साथ उत्तर पुस्तिका को प्राप्त किया जा सकता है। मालूम हो कि बीपीएससी मुख्य परीक्षा के रिजल्ट की घोषणा साल 2023 के दिसंबर के महीने में हुई थी। वहीं अब इसके बाद बिहार लोक सेवा आयोग ने उत्तर पुस्तिका को जारी कर दिया है। बीजेपी के मोदी का परिवार कैंपेन को लेकर तेजस्वी यादव ने कसा तंज। भाजपा पूरे देश में मोदी का परिवार कैंपेन चला रही है। इसे लेकर बिहार विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने तंज कसा है। उन्होंने कहा है कि देश में गरीबी, बेरोजगारी और महंगाई है, इस कारण लोग दुखी हैं। इसके बाद वे कहते हैं कि सभी उनका परिवार है। पूर्व डिप्टी सीएम ने कहा है कि मुद्दे की बात होनी चाहिए। पिछली बार ये चौकीदार हो गए थे, इस बार परिवार हो गए हैं। इससे कोई भी काम नहीं चलने वाला है। भाजपा को ये जानकारी देनी होगी कि उन्होंने कितने लोगों को नौकरी दी है। महंगाई कम नहीं हुआ है, लोगों के पलायन को नहीं रोका गया है। गरीबी, बेरोजगारी जैसे मुद्दों पर बातचीत होनी चाहिए। किसानों पर देश में लाठी बरसाई जा रही है। चिराग पासवान को आरजेडी के ऑफर देने के बाद पशुपति पारस ने कही ये बात। चिराग पासवान को आरजेडी के द्वारा ऑफर देने के बाद केंद्रीय मंत्री पशुपति पारस ने बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि इस पर उनकी कोई राय नहीं है। चिराग पासवान क्या करते हैं ये उनका मामला है। वहीं खुद को लेकर केंद्रीय मंत्री ने कहा कि वह एनडीए का हिस्सा है और वे जब तक राजनीति में रहेंगे तब तक एनडीए का हिस्सा ही रहेंगे। वे गठबंधन के ईमानदार सहयोगी हैं। वहीं एनडीए गठबंधन की सबसे बड़ी पार्टी भाजपा है, उनकी पार्टी स्टेट की है। पशुपति पारस ने कहा कि जो भी देश के प्रधानमंत्री, गृह मंत्री और भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष का फैसला होगा वे उनके लिए मान्य होगा। लोकसभा चुनाव के सीट बंटवारे को लेकर केसी त्यागी ने दिया अपडेट। बिहार में लोकसभा चुनाव के सीट बंटवारे को लेकर जदयू के राष्ट्रीय प्रवक्ता केसी त्यागी ने अपडेट दिया है। उन्होंने कहा है कि सिटिंग सीटें भाजपा और जदयू की अमानत है। इसी फॉर्मूले पर जल्द ही बिहार में सीट का बंटवारा हो जाएगा। केसी त्यागी ने कहा है कि साल 2019 के लोकसभा चुनाव में भाजपा और जदयू ने जिस सीट पर जीत हासिल की है वे उनकी अमानत है। वहीं इसी फॉर्मूले पर जल्द ही सीटों का बंटवारा होगा। केसी त्यागी ने कहा है कि एनडीए में सीट बंटवारे को लेकर कोई भी दिक्कत नहीं है। दोनों तरह के नेता बैठकर आपस में इस बारे में बातचीत करेंगे। आर अश्विन ने टेस्ट मैच को लेकर कही ये बात। भारत और इंग्लैंड के बीच हिमाचल प्रदेश के धर्मशाला में पांचवां टेस्ट मैच खेला जाएगा। इससे पहले सभी खिलाड़ी जमकर पसीना बहा रहे हैं। वहीं आने वाले मैच को लेकर आर अश्विन ने कहा है कि वे अपने करियर का सौवां टेस्ट मैच खेलने वाले हैं। उन्होंने ट्वेंटी ट्वेंटी से क्रिकेट खेलने की शुरुआत की थी, इसके बाद वे इस मुकाम तक पहुंचे हैं। टेस्ट मैच को लेकर आर अश्विन ने कहा है कि उनकी टेस्ट मैच की यात्रा काफी शानदार रही है। आईपीएल से उन्हें राष्ट्रीय स्तर पर पहचान मिली है। आर अश्विन ने बताया कि सौवां टेस्ट मैच सिर्फ उनके लिए ही नहीं बल्कि उनकी फैमिली के लिए काफी महत्वपूर्ण है।
कई कारणों से दर्ज है भारत के इतिहास में आज की तारीख। आज के दिन उन्नीस सौ इकसठ में भारत का पहला वित्तीय डेली समाचार पत्र the Economics Times Times of India समूह द्वारा बॉम्बे में लॉन्च हुआ था। आज के दिन वर्ष 2009 में भारतीय वायुसेना को तीन दशक तक अपनी सेवाएं देने के बाद स्किंग विंग लड़ाकू विमान मिग 23 ने अंतिम उड़ान भरी थी। आज के दिन वर्ष 2018 में कॉनराड संगमा ने भारतीय राज्य मेघालय के बारहवें मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली थी। आज के दिन वर्ष 1905 में अभिनेत्री फातिमा बेगम का जन्म हुआ था। आज आज के दिन वर्ष उन्नीस सौ बिरानवे में फवाद मिर्जा का जन्म हुआ था, जो पेशे से एक घुड़सवार। आज के वायरल खबर में हम बात करेंगे इलेक्ट्रॉनिक्स वोटिंग मशीन बैन के खबर के बारे में। सोशल मीडिया पर कई ऐसी खबरें हैं जो वायरल होती रहती हैं, लेकिन सभी सही हो ये जरूरी नहीं है। अब देश अभी देश में लोकसभा चुनाव की तारीख की घोषणा की जाने वाली है। चुनाव निकट होता देख चुनाव से संबंधित कई ऐसी खबरें हैं जो वायरल होती दिख रही हैं। इसी कड़ी में एक और खबर सामने आई है। दरअसल बीएम न्यूज नेटवर्क नाम के यूट्यूब चैनल पर एक फर्जी खबर फैलाई जा रही है। इस वीडियो में कहा जा रहा है कि इलेक्ट्रॉनिक्स वोटिंग मशीन को बैन कर दिया गया है, लेकिन आपको बता दें कि ईवीएम वोटिंग मशीन को लेकर सुप्रीम कोर्ट द्वारा ऐसा कोई आदेश नहीं दिया गया है। इसलिए इस तरह के फर्जी वीडियो के चक्कर में आने से बचें और यदि आपसे कोई इस तरह का वीडियो शेयर कर रहा है तो उसे भी मना करें। इस संबंध में पीआईबी ने भी अपने सोशल मीडिया एक्स पर पोस्ट शेयर किया है, जहां इस खबर को पूरी तरह से फर्जी बताया गया है। साइबर ठगी को रोकने के लिए चक्षु पोर्टल लॉन्च। केंद्र सरकार ने साइबर ठगी पर लगाम लगाने के लिए चक्षु पोर्टल को लॉन्च किया है। इसके जरिए कॉल या एसएमएस पर लगाम लगाया जा सकेगा। वहीं बैंकों में होने वाले साइबर ठगी, सोशल मीडिया पर होने वाले साइबर क्राइम पर भी इसके जरिए लगाम लगाया जाएगा। केंद्रीय दूरसंचार मंत्री अश्विनी वैष्णव ने इसे लॉन्च किया है। इसके साथ ही उन्होंने जानकारी दी है कि एक हजार आठ करोड़ रुपए की ठगी को रोकने में सरकार ने सफलता हासिल की है। वहीं वहीं चक्षु के अलावे डीआईपी पोर्टल को भी लॉन्च किया गया है। इसके जरिए साइबर अपराधी पर तुरंत कार्रवाई की जाएगी। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल पूछेंगे और उसके जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस दरोगा समेत SSC जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, current affairs और भूगोल से पूछे जाएंगे। पूछे गए पांच सवालों में आपने कितना सही उत्तर दिया ये हमें कमेंट करके जरूर बताएं। तो हमारा पहला सवाल है, हाल ही में किस तिथि को विश्व वन्यजीव दिवस मनाया गया है? ऑप्शन ए है तीन मार्च 2024 को, ऑप्शन बी है चार मार्च 2024 को, ऑप्शन सी है पांच मार्च 2024 को, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है तीन मार्च 2024 को। किस राज्य की प्रसिद्ध चांदी तारकसी को जीआई टैग का दर्जा मिला है? ऑप्शन ए है राजस्थान, ऑप्शन बी है Madhya Pradesh, option C Orissa, option D है सिक्किम। इसका सही उत्तर है उड़ीसा। हाल ही में coal logistics plan and policy किसने लॉन्च की है? ऑप्शन ए है प्रहलाद जोशी ने, ऑप्शन बी है राजनाथ सिंह ने, ऑप्शन सी है अनुराग ठाकुर ने, ऑप्शन डी है योगी आदित्यनाथ ने।
इसका सही उत्तर है प्रहलाद जोशी ने। राज्य की कार्यपालिका शक्ति किसमें निहित होती है? ऑप्शन ए है राज्यपाल में, ऑप्शन बी है मुख्यमंत्री में, ऑप्शन सी है मंत्री परिषद में, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है राज्यपाल में। बिहार में किस वर्ष दो विधानसभा चुनाव हुए थे? ऑप्शन ए है उन्नीस सौ पंचानवे में, ऑप्शन बी है दो हज़ार में, ऑप्शन सी है दो हज़ार पाँच में, ऑप्शन डी है दो हज़ार पंद्रह में। इसका सही उत्तर है दो हज़ार पाँच में। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है सादुल्ला पालवी, नौसाद रजा, सुनीता कर्मी, सुकुमार सिंह बादल, रितेश कवि कुमार राम, नवल किशोर झा, पंकज कुमार, पंकज कुमार राज, वेद प्रकाश सिंह, राजकिशोर सहनी, पंकज कुमार दास, राजेश रंजन, गोनर शर्मा, वरुण कुमार, धनंजय कुमार। इसके साथ ही बढ़ते आज के सवाल की और आज का सवाल है, Bihari news द्वारा प्रतिदिन दिखाए जाने वाले बुलेटिन को आप किस समय में सुनते हैं? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को लाइक करना और सब्सक्राइब करना। अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।